Hello everyone, I am priyankagaurr. Welcome back to my channel LearningWithPace. Class 4th की EVS का हम लोग चैप्टर नंबर 12 कर रहे हैं। The chapter name is changing times. तो यहाँ पर ना चेतन दास अपनी स्टोरी बताते हैं। चेतन दास कहते हैं कि पार्टीशन से पहले ये डेरा गाजी खान रहते थे, लेकिन पार्टीशन के टाइम पर इनको ये जगह छोड़कर जानी पड़ी एंड इनको शिफ्ट होना पड़ा था। तो ये कहाँ पर शिफ्ट हुए थे? ये शिफ्ट हुए थे सोहना विलेज में, जो कि हरियाणा स्टेट में पड़ता है, नियर गुड़गांव। गुड़गांव का आज के टाइम पर ऑफिशियल नेम है गुरुग्राम। एनीवे, चेतन दास ये बताते हैं कि वे पार्टीशन से पहले ये डेरा गाजी खान रहते थे एंड डेरा गाजी खान आज के टाइम पर पाकिस्तान में है। यहाँ पर पार्टीशन का सिनेरियो दिखा रखा है क्योंकि हजारों लाखों की संख्या में लोग एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हुए थे ड्यू टू पार्टीशन। आप इस चैप्टर की शुरुआत में बच्चों को ये बताएं कि ब्रिटिशर्स ने हम पर रूल किया एंड साथ ही साथ ये भी बताएं कैसे हमने ब्रिटिश रूल से आज़ादी पाई थी। फिर पार्टीशन के बारे में बताएं, इंडिया एंड पाकिस्तान को आप मैप पर लोकेट करके भी दिखा सकते हैं। अब जैसा कि हमने पढ़ा कि चेतन दास जो हैं अब सोहना विलेज में शिफ्ट हो गए थे, तो यहाँ पर वो लोग अपना घर बना रहे थे। तो इनकी अम्मा ने इंसेक्ट से बचने के लिए देखो क्या किया। अब चेतन दास की अम्मा क्या करती हैं, काव डंग, काव डंग का मतलब होता है गाय का गोबर, काव डंग को मड के साथ मिलाया एंड इसका एक लेप बनाकर जमीन पर उसको कोट कर दिया। ठीक है, लेप बनाकर ऐसे जमीन को लेप दिया। तो इससे होता यह है कि इंसेक्ट्स घर में नहीं आते, इंसेक्ट से ऐसे बचा जा सकता है, जैसे कि मच्छर, कीट पतंगे। सोहना विलेज हरियाणा में पड़ता है। हरियाणा को आपने लोकेट करना है मैप में। बच्चों को आप बताओ कि चेतन दास के पेरेंट ने जो घर बनाया था, घर बनाने में जो भी मटेरियल यूज हुए थे, ज्यादातर मटेरियल लोकली अवेलेबल थे। आप भी बच्चों को लोकली अवेलेबल मटेरियल के बारे में बताएं, उनके यूजेस के बारे में भी बताएं। यहाँ पर ना आप एक और चीज समझा सकते हैं, वोकल फॉर लोकल, है ना, ये स्लोगन मोदी जी ने दिया है, इसके बारे में भी आप बता सकते हैं बच्चों को। यहाँ पर आप बच्चों को बताएं कि पहले के टाइम पर ना बहुत ही कम लोगों के घरों में सेपरेट प्लेसेस होते थे टॉयलेट्स के, वरना ज़्यादातर लोग फील्ड में मतलब खेतों में जाकर टॉयलेट्स को यूज़ किया करते थे। मतलब टॉयलेट नहीं बने होते, बेसिकली फील्ड में जाकर ही वो लोग जो है वॉशरूम वगैरह किया करते थे। Now we also made a small toilet with unbaked bricks behind the house. यहाँ पर चेतन दास कहते हैं कि हम लोगों ने भी छोटा सा टॉयलेट बनाया, लेकिन कच्ची ईंटों का टॉयलेट था। अब आप बच्चों को एनकरेज करो, उनको बोलो कि आप भी अपने एल्डर से, एल्डर से मतलब बड़ों से अपने घर में जाके बात करो कि उनके टाइम पर टॉयलेट्स थे या नहीं थे। अब चेतन दास यहाँ पर बताते हैं कि जिन घरों में टॉयलेट होते थे, जिनके आसपास टॉयलेट होते थे, उनको साफ करने के लिए बस्ती से कुछ लोग आया करते थे, जिनको हम कहते हैं मैनुअल स्कैवेंजर्स। ठीक है, मैनुअल स्केवेंजर्स। देखो मैनुअल स्केवेंजर्स कौन होते हैं? जो सीवर वगैरह साफ करते हैं, ठीक है, नाली वगैरह साफ करते हैं, ड्रेनेज वगैरह क्लीन करते हैं, इसके अलावा जो टॉयलेट्स वगैरह क्लीन करते हैं, तो इनको मैनुअल स्केवेंजर्स कहा जाता है। अब देखो मैनुअल स्केवेंजर्स के बारे में ये बताया चेतन दास ने कि बस्ती के ये लोग थे जो टॉयलेट्स को क्लीन किया करते थे एंड सारा वेस्ट मटेरियल उठाकर लेकर जाया करते थे। मैनुअल स्केवेंजर्स को लोग घरों में एंटर करना अलाउड नहीं करते थे क्योंकि इनको ना अनटचेबल माना जाता था उस टाइम पर। एंड आप लोगों को पता ही होगा अनटचेबल बैन है, एंड ये भी ध्यान रखना मैनुअल स्केवेंजिंग भी बैन है आज के टाइम पर, ठीक है। इसको बैन करने का रीजन ही सबसे बड़ा यही था कि लोग ना इनको जो भी मैनुअल स्केवेंजिंग का काम करते थे, मतलब जो लोग सीवर साफ करते हैं, टॉयलेट साफ करते हैं, नालियां साफ करते हैं, ड्रेनेज साफ करते हैं, उनको ना लोग अनटचेबल मानने लगे थे, उनके पास भी नहीं जाते थे, उनको अपने घरों में एंटर नहीं करने देते थे। तो आज के टाइम पर अनटचेबिलिटी भी बैन है, मैनुअल स्केवेंजिंग भी बैन है, ठीक है। आप बच्चों से इस बारे में डिस्कस कर सकते हैं कि क्या ये सही है कि टॉयलेट्स को दूसरे लोग साफ करें, कि यूज आप करो एंड दूसरे लोग साफ करें, है ना, ये गलत चीज़ है ना। तो वो चीज़ आप डिस्कस कर सकते हो बच्चों के साथ में। I think हमारा इतना इम्पोर्टेंट हो चुका है। अच्छा, यहाँ पर तो बस ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें बताई हैं कि भाई कंस्ट्रक्शन अगर आसपास हो रहा है तो आप बच्चों को लेकर जा सक-, जा सकते हैं कंस्ट्रक्शन साइट पर, जो भी लोग वहाँ पर काम करें उनके साथ बच्चों की, बच्चों का इंटरेक्शन कराएं। Invite some people from construction site. अगर आप बच्चों को कंस्ट्रक्शन साइट पर नहीं लेकर जा सकते तो वहां से कुछ वर्कर को, कुछ लोगों को बुलाकर आप स्कूल में बच्चों से उनकी बातचीत कराएं। एंड जब वो काम करते हैं, जैसे कि कंस्ट्रक्शन साइट पर जो भी मजदूर काम करते हैं, वो काम करते वक्त कौन-कौन से टूल्स का यूज़ करते हैं उनके बारे में भी आप जो है डिस्कस कर सकते हैं क्लासरूम में। चलिए ये वाला चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट चैप्टर पे हम चलते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है chapter number 13। The chapter name is a river's tale. ठीक है, तो शुरू करते हैं। ये देखो यहाँ पर पिक्चर में क्या दिखा हुआ है कि कैसे पहाड़ों से जो नदियां हैं वो बहते बहते आ रही हैं। ठीक है, कैसे पहाड़ों से नदियां बहते बहते आ रही हैं एंड फिर आकर ये कहाँ पर रुकती हैं, प्लेन्स एरिया में। तो एक चीज ध्यान रखना कि जो ये नदियां आती हैं ना पहाड़ों से, तो ये इतना डिस्टेंस क्रॉस करके आती हैं कि ये, अ, जो पानी होता है नदियों का वो गंदा हो जाता है। ठीक है, क्योंकि अपने साथ ये बहुत सारी चीजें बहा कर लेकर आती हैं अपने साथ में। तो आप लोगों को पता ही इरोजन वगैरह के बारे में तो आपने ऑलरेडी पढ़ा ही है ना, तो यहाँ पर मैं इरोजन की ही बात कर रही हूँ एज सच। यहाँ पर अच्छा, इस चैप्टर में इतना कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं, जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूंगी यहाँ पर।
यहाँ पर देखो बताया है कि रिवर का पानी गंदा क्यों होता है, क्योंकि लोग, अ, जो है कपड़े धोने के लिए, एनिमल्स को नह-, नहलाने के लिए एंड यूटेंसिल्स को क्लीन करने के लिए इसको यूज़ करते हैं, तो पानी जो है वो गंदा हो जाता है इन सब एक्टिविटीज़ से। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम पानी पीने से पहले उसको पानी को क्लीन करें और क्लीन वाटर ही पिएं। तो पानी को क्लीन किया जा सकता है बाय बॉइलिंग, आप पानी को उबाल कर ही पियो तो जो भी पानी में कीटाणु होते हैं वो मर जाते हैं। यहाँ पर एज सच कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन डबल चेक एक बार कर लेते हैं, ठीक है। अब हम चैप्टर नंबर 14 कर रहे हैं। The chapter name is Basava's farm. यहाँ पर बसवा एक छोटा सा बच्चा है जो ये कहता है कि मेरे फादर एक फार्मर हैं, हम एक गांव में रहते हैं जिस गांव का नाम है बिलवानिका। बिलवानिका गांव कर्नाटका में है। तो पहला क्वेश्चन ये बन गया कि बिलवानिका गांव कहाँ पर है? कर्नाटका में। फिर बसवा कहता है it is the month of July, ये जुलाई का महीना है एंड हर साल की तरह मेरे फादर जुलाई के महीने में अनियन क्रॉप की तैयारी कर देते हैं, मतलब प्याज की खेती की शुरुआत कर दी जाती है जुलाई के महीने में। तो दूसरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ये हो गया कि अनियन क्रॉप कब उगाए जाते हैं या फिर अनियन क्रॉप की कल्टीवेशन कब की जाती है, जुलाई के महीने में इसकी शुरुआत हो जाती है। Appa has been using khunti to dig the soil, loosen it and make it soft. तो देखो जो सोइल होती है ना उसको लूज करना पड़ता है। तो मेरे जो अप्पा हैं, यहाँ पर बसवा बताते हैं, मेरे जो अप्पा हैं वो ऐसे खुंटी का यूज करते हैं जिससे मिट्टी को खोदा जाता है, उसको थोड़ा सा लूज किया जाता है एंड उसे सॉफ्ट बनाया जाता है ताकि अनियन क्रॉप अच्छे से उग जाए। तो यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना, क्वेश्चन जो बनता है थर्ड वो ये है कि कर्नाटका में खुंटी का यूज किस लिए किया जाता है? To dig the soil and to loosen it up and then to make it soft. तो बसवा के एरिया में जो बिलवानिका विलेज है जो कर्नाटका में है, वहां पर खुंटी का यूज किया जाता है टू लूज द सोइल। इस लेसन में ना अनियन क्रॉप के कल्टीवेशन की बात की गई है। आप बच्चों से पूछ सकते हैं कि उनके एरियाज में कौन-कौन सी क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं जो उनके एरिया में कॉमन है, एंड आप बच्चों से ये भी पूछ सकते हैं कि उन क्रॉप्स को ग्रो करने का क्या प्रोसेस है। जैसे कि महीना पूछ सकते हैं, जैसे कि अभी हमने अनियन क्रॉप का मंथ कौन सा देखा, जुलाई का महीना। ऐसे ही आप अलग-अलग फसलों के बारे में बच्चों से बात करें, उनसे पूछें कि कौन सी फसल कौन से महीने में, अ, जो है ग्रो की जाती है।
नेक्स्ट है सोइंग द सीड्स। अब यहाँ पर बताया है कि भाई किस तरीके से ये अनियन के बीज को सोइल में डाल रहे हैं। तो देखो ऐसे बुलक्स का यूज किया जाता है, बुलक्स के पीछे ऐसे कुरीगे लगाया जाता है। ये जो कुरीगे है इसमें सीड्स को डाला जाता है। पूरा इमेज में ना प्रॉपरली देखो दिखाया हुआ है कि कुरीगे लगाया हुआ है, कुरीगे के ऊपर जो है ऐसे बीज डाले जाते हैं। अब जो ये बुलक्स हैं ये क्या करते हैं, ये कुरीगे को खींचते हैं एंड जैसे जैसे ये कुरीगे को खींचते हैं वैसे वैसे अनियन सीड्स फील्ड में डलते रहते हैं और सोइल में मिल जाते हैं। अब अनियन के स्प्राउट होने की बारी आ जाती है। यहां पर लिखा है it is now twenty days since the seeds were sown, कि लगभग 20 दिन हो गए हैं अनियन के सीड्स को हमने बो दिया है। अब 20 दिन के बाद होता क्या है, 20 दिन के बाद अनियन प्लांट स्प्राउट होना शुरू हो जाते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि भाई कितने दिनों में अनियन, अनियन प्लांट स्प्राउट हो जाते हैं, तो 20 डेज में। ओके, अच्छा यहां पर यह भी बताया है कि अलोंग विद अनियन प्लांट्स कुछ वीड्स भी अपने आप ग्रो हो जाते हैं। वीड्स को कहते हैं खरपतवार। So weeds grow in the fields and gardens without being planted, कि अगर आप आ, कुछ भी फसल उगा रहे हो तो उसके साथ साथ वीड्स उग जाते हैं। जो वीड्स है ना वो आप नहीं उगाते, वो खुद ब खुद उग जाते हैं। तो ऐसी फसल जो अपने आप उग जाती है वो होती है वीड्स। तो ये मेन फसल को खराब कर देती है, तो हमें ना वीड्स को रिमूव करना पड़ता है, वरना तो क्या होगा कि सारा पानी एंड जो फर्टिलाइजर्स है, जो खाद है, वो सारा का सारा वीड्स में चला जाएगा एंड मेन क्रॉप हमारी खराब हो जाएगी। अगर हमें मेन क्रॉप को हेल्दी रखना है, सही तरीके से उसको उगने देना है, तो हमें बार बार वीडिंग करनी चाहिए। वीडिंग का मतलब होता है इन वीड्स को उखाड़ देना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर जो ये बच्चा है ये कहता है कि अब अनियन क्रॉप्स जो है प्रॉपरली हो चुकी है, इतनी टॉल इनफ हो गई है कि ये मेरे नी तक पहुंच गई है, मेरे घुटनों तक पहुंच गई है एंड इसकी जो लीव्स हैं, जो पत्तियां हैं, अब वो येलो होने लगी है एंड ड्राई होने लगी है। तो दैट मीन्स ये टाइम है कि अभी हमें प्याज निकाल लेने, निकाल लेने चाहिए। अगर हम प्याज निकालने में लेट हो गए तो प्याज जमीन के अंदर ही रोट हो जाएंगे, मतलब सड़ जाएंगे, ठीक है। Amma and aunty use the iligi to cut the dried leaves from the top of the onion. तो देखो यहाँ पर ऐसे ना इसे कहते हैं इलिगी, जिसे ना हम हिंदी में दराती कहते हैं, ठीक है। दराती का यूज किया जाता है किस लिए? दराती का यूज किया जाता है अनियन को प्लांट से निकालने के लिए। ये कह लो कि अनियन के ऊपर जो पौधा सा लगा हुआ होता है ना, उसको काटा जाता है इलिगी की हेल्प से। इलिगी का मतलब होता है दराती। आज भी कॉमनली गांव में ये यूज की जाती है, ठीक है।
आई थिंक हमारा ये चैप्टर यहाँ कंप्लीट होता है। तो इस चैप्टर में सिर्फ इतना ही इंपॉर्टेंट था। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर्स के साथ। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। इन दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड डिस्प्ले पर आप इन दोनों के Username भी देख सकते हैं। Thank you so much. चलिए बाय बाय।